Hello everyone, welcome to Future Times Coaching. कैसे हैं आप सभी लोग? तो आप मुझे ये बताएं, क्या आप पहले भी वर्गमूल वाले क्वेश्चनों को बिना पेन का लगा सकते थे या लगाते थे? अगर नहीं लगाते थे तो बिल्कुल इस वीडियो को देखिएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, वर्गमूल के जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं, कुल मैंने 25 क्वेश्चन लिए हैं और हर एक क्वेश्चन को आप सिर्फ देख के लगाना सीख जाएंगे इस वीडियो के बाद। मतलब आपको ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 सेकंड लगेगा किसी भी वर्गमूल यानी SQUARE ROOT अगर आपको निकालना है तो जितने भी ग्रुप डी में क्वेश्चन आए हैं वो 25 रिपीटेड वाले क्वेश्चन, यही क्वेश्चन दोबारा भी आएंगे और इसके अलावा कुछ भी आ जाए आप देख के ही लगाएंगे। तो तरीका क्या होगा, आपको सिर्फ एक चीज़ पता होना चाहिए वर्गमूल निकालने के लिए या SQUARE ROOT निकालने के लिए, वो क्या पता होना चाहिए, लास्ट का दो डिजिट किस नंबर का स्क्वायर है। अगर आप ये ढूंढ लिए, अगर इतना ढूंढ लेते हैं तो आपके लिए ये क्वेश्चन हो जाता है सिर्फ सेकेंडों का। और ये बच्चा बच्चा भी बता सकता है कि जो इक्यासी है वो 9 का स्क्वायर है। तो आंसर जब भी होगा तो क्या होगा, या तो 50 प्लस 9 या 50 माइनस 9, या 100 प्लस 9 या 100 माइनस 9, या 150 प्लस 9 या 150 माइनस 9, या 200 प्लस 9 या 200 माइनस 9। मतलब आंसर हमेशा इसी तरीके से बनने वाले हैं। तो इसमें देखिए कि कौन से वाले में है, ये 50 के आसपास तो दिख नहीं रहा ऑप्शन में, तो 100 वाले पैटर्न पे आएंगे और 100 प्लस 9 हमारे पास दिख रहा है और 100 माइनस 9 इसमें है नहीं, इसका मतलब हमारा आंसर ये सभी के सभी गलत हैं। तो बिना कुछ सोचे, यानी आपको क्या ढूंढना है, सबसे पहले एक बार फिर से समझिएगा कि जो लास्ट के दो डिजिट है वो किसका स्क्वायर है, तो हमने देखा 9 का स्क्वायर है। तो आंसर हमारा ऐसे बनेगा, या तो 50 प्लस 9 बन सकता है, 50 माइनस 9 बन सकता है, 100 प्लस 9 बन सकता है, 100 माइनस 9 बन सकता है, या 150 में प्लस 9 बन जाएगा, या 150 माइनस 9 हो सकता है, या 200 में प्लस 9 होगा, या 200 में माइनस 9 होगा। कुछ इस तरीके से ही आंसर आएंगे, जैसा होगा ऑप्शन से देख के लगा लेंगे, क्योंकि एग्जाम में आपको आंसर चाहिए। ठीक है, एग्जैक्ट वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं, वो भी मैं निकालना सिखा दूंगा, लेकिन अभी आपके लिए देखिए इसी तरीके से सिर्फ सोचना है कि किसके आसपास होगा उसी के आसपास होगा। अगर कहीं ऑप्शन में दो दो ऑप्शन मिल जाए, सपोज करिए कि किसी में 50 प्लस 9 भी दे दे, 50 माइनस 9 भी दे दे, तो कैसे उसमें एलिमिनेट करेंगे वो भी मैं सिखाऊंगा इसमें। अब सभी क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद आप वर्गमूल के कोई भी क्वेश्चन देखिए, हर अगर इतने बार पूछा गया है, सिर्फ 25 ही क्वेश्चन मैंने लिया, इससे ज्यादा बार पूछा गया ग्रुप डी में, तो अगर इस बार भी आने वाला है और सबके सेट में मिलेगा तो कैसे करेंगे, चलिए आगे चलते हैं, हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि ये लास्ट में दिया हमको इकसठ, इकसठ जैसे हमने देखा हमको माइंड में आ गया ये तो 19 के स्क्वायर में आता है इकसठ, 361, तो या तो 19 प्लस में या तो 19 माइनस में, 100 के आसपास नंबर है तो 19 प्लस में दिख रहा है, कहीं पे कुछ दिख रहा है 19 माइनस में नहीं हो गया। कितना टाइम लगा, एक सेकंड। ठीक है, बस आप देखते ही देखिए आंसर निकालना सीख जाएंगे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए हमारे पास दिखा कि ये तो 69 दिया है, तो 69 का मतलब होता है 13 के लास्ट में आता है, तो या तो 13 प्लस या तो 13 माइनस, वो 50 से भी प्लस हो सकता है, 50 से भी, या तो 100 के आसपास कोई भी हो सकता।
तो इसमें हमने 50 के आसपास कोई नंबर नहीं दिख रहा है तो हम 100 से कंपेयर करेंगे और 100 में 13 घटा लीजिए, कौन सा नंबर दिख रहा है हमको, तो ये हमको दिख रहा है यहाँ पे सत्तासी, तो ये हो गया सत्तासी, बस हो गया आंसर, इतना ही करना था। अब इसके अलावा कोई और ऑप्शन इसके आसपास ऐसा टच नहीं कर रहा है जो हमको दिक्कत करे। अगर ऐसा होगा आगे तो बिल्कुल देखेंगे हम लोग, हर एक वेरिएशन जहां पे भी आपको डाउट आने वाले हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि आप हर तरीके से तभी सीख पाएंगे जब सभी क्वेश्चन देखेंगे। इस क्वेश्चन को हमने देखा कि लास्ट में इक्यासी है और कितना है ये नौ, नौ दिखा तो नौ या तो कम होगा या तो ज्यादा, वो किसी के आसपास हो सकता है, पचास हो, सौ हो, डेढ़ सौ हो, दो सौ हो, उसके नंबर के ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, आप बस ऑप्शन को देखिए कि सौ से नौ कम है या ज्यादा, तो सौ से तो ज्यादा कुछ है नहीं, तो नौ कम कर लेंगे, तो क्या ये नौ कम है? नहीं। क्या ये कम है? नहीं। ना तो ये कम है, कौन सा है? ये है। आप करके देख लीजिएगा, यही आएगा। तो कितना टाइम लगेगा? एक से दो सेकंड में आप सोच सकते हैं कितना भी बड़ा वर्गमूल। अभी तक लोग इसको इस वाले मेथड से लगाते हुए आते हैं, कौन सा ग्राफ वो बना के डिवाइड करते हो, तो ये सब चीजों में नहीं पढ़ना है आपको। अगर आंसर चाहिए आपको, एग्जाम में सिलेक्शन लेना है, तो आपको सबसे बेहतरीन तरीका पता होना चाहिए, टाइम सेव करना होगा आपको। और दूसरा चीज, जो लोग भी अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को सबसे पहले तो लाइक कर देंगे और कमेंट करके बताएंगे कि ये कैसा लगा आपको। अभी बाकी क्वेश्चन भी हम डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि हमको पता दो चार सेकंड पांच सेकंड में क्वेश्चन लगेगा, तो पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन सिर्फ यहीं पे देखेंगे, और जिससे आपके वैल्यू अलग तरीके से बन जाएगी वर्गमूल के लिए जब आप सारे टाइप के क्वेश्चन इसमें देख लेंगे। तो चौसठ मतलब आठ दिख गया, आठ दिख गया मतलब आठ ज्यादा या तो आठ कम, यही होगा ना हमारे पास, या तो आठ ज्यादा या तो कम। तो पचास के आसपास सारे नंबर दिए हैं, तो पचास से आठ कम तो है नहीं, तो पचास से आठ ज्यादा क्या ये है, क्या ये है, क्या ये है? नहीं। कौन सा है? ये है, बस हो गया। ये तो दिख जाएगा, हम तो इतना काट भी रहे हैं, आप तो सीधा बता देंगे। अब ये दिख गया हमको चौरासी, तो चौरासी आता है अट्ठाईस के स्क्वायर के लास्ट में। आपको इसके लिए स्क्वायर याद होना बहुत जरूरी है, कम से कम पचास से कम या तो तीस तक तो याद ही हो। तो ये अट्ठाईस किस में आता है? अट्ठाईस के स्क्वायर में आता है। तो अब ये अट्ठाईस या तो ज्यादा होगा या तो कम होगा, वो किसी के आसपास होगा, तीन सौ के पास हो, चार सौ के पास हो, साढ़े चार सौ के आसपास हो, जो भी नंबर हो। तो हमने ऑप्शन में देखा कि चार सौ के आसपास सारे नंबर है, क्या ये अट्ठाईस ज्यादा है? नहीं। क्या ये अट्ठाईस ज्यादा है? नहीं। क्या ये अट्ठाईस ज्यादा है? नहीं। तो क्या ये अट्ठाईस ज्यादा है? हाँ, तो हो गया आंसर। क्यों टाइम वेस्ट करेंगे किसी और चीजों के लिए। चलिए देखते हैं, फिर आगे चलते हैं और क्वेश्चन देखिएगा। तो ये लास्ट में हमको दिख गया पांच का स्क्वायर है, पांच ज्यादा या तो पांच कम, तो पांच ज्यादा या पांच कम, तो ये तो गया पहले ही। ये वाला दो सौ पचास से पांच ज्यादा तो ये हो सकता है, ये वाला तो गलत हो गया, लेकिन ये पांच कम भी है। देखिए अब दो ऑप्शन आपको यहाँ पे फंसा देंगे कि अब क्या होगा, कि एक दो सौ पचास से पांच ज्यादा भी है, पांच कम, अब कौन सा वाला होगा। तो अब सुनिए दूसरा चीज यहाँ कैसे एलिमिनेट होगा। तो इसके पहले चौबीस है, इसके पहले पच्चीस है, इन दोनों का स्क्वायर करेंगे, कौन सबसे इससे नजदीक है और कम है। तो चौबीस का स्क्वायर पांच सौ छिहत्तर।
और 25 का स्क्वायर 625, तो ये 625 तो इस 600 से ज्यादा निकल गया, तो ये भी गलत हो गया, ये वाला सही हो गया 245। तो कहीं कहीं ऐसा दो ऑप्शन मिलेंगे तो वहां पे आप एलिमिनेट उसको करेंगे, कैसे निकालना है फिर से समझिएगा। तो ये 24 दिख रहा था इसमें और इसमें दिख रहा था 25, 25 का स्क्वायर करते ही 600 से ज्यादा हो गया। अब जब ज्यादा हो गया तो फिर तो हो ही नहीं सकता, तो यही वाला होगा, बस एक ही बच गया हमारे पास। अब आप चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए ये 24 है, तो 24 किस में आता है, 24 किस में आता है, क्या आपको पता है 24 किस में मिलेगा हमको? अगर हम यहाँ पे देखें ध्यान से तो हमारे पास ये सारे नंबर दिख रहे हैं, ये वाले सारे नंबर दिख रहे हैं। तो 24 अगर हम देखा जाए नॉर्मली तरीके से, <clears throat> या फिर आप इसको कमेंट करके बताएंगे कितना होगा हमारे पास, ठीक है, कि इस इस क्वेश्चन का आंसर अगर करना है। देखिए अगर ये क्लासेस अभी मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूं तो हो सकता है आपको ये प्रीमियर में मिले, ठीक है। अगर प्रीमियर मिलता है तो बिल्कुल लाइव चैट में आप कमेंट करेंगे कि कितना आंसर आ रहा है, ठीक है। तो हमारे पास देखिए ऑप्शन क्या है, देखिए किसके आसपास दिख रहा है ये, ये हमारे पास दिख रहा है या तो 50 के आसपास बोल सकते हैं या 100 के आसपास, दोनों के आसपास हम देख सकते हैं, क्योंकि कुछ नंबर हमारे पास ऐसे हैं जो 100 के आसपास भी हो सकते हैं और दूसरा हमारे पास क्या है कि 50 के आसपास भी हमारे पास नंबर है यहाँ पे। <clears throat> तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा कि ये 18 का स्क्वायर में आता है लास्ट में, तो 18 के स्क्वायर में अगर आता है तो या तो 18 ज्यादा या तो 18 कम, तो 50 से 18 ज्यादा जोड़ें तो एक नंबर हमारे पास दिख रहा है, और 100 से कोई कम तो नहीं है यहाँ पे, तो नहीं, तो ये भी नहीं, ये भी नहीं और ये भी नहीं, और आंसर क्या होगा, अड़सठ होगा। तो फिलहाल में जैसे अगर मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपको प्रीमियर मिलेगा, ये लाइव नहीं है, एक चीज ध्यान समझेंगे सभी लोग, तो वहां पे आप कमेंट जरूर करके आंसर बताएंगे अगर मैं पूछता हूं यहाँ पे तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, छिहत्तर। देखिए ये हमारे पास 576 मतलब 24 के स्क्वायर में मिलता है, 24 के स्क्वायर मतलब 24 या तो कम या तो ज्यादा, तो ये तो ऐसे भी गलत, ये तो ऐसे भी गलत हो गया, क्योंकि ना तो ये 50 से ज्यादा ना तो 100 से कम है। अब ये देखिए ये, ये चौ-, ये वाला जो नंबर हमारे पास आ गया ना, अब यहाँ पे थोड़ा सा आप सोच सकते हैं कि ये वाला जो नंबर है 74 ना, ये 100 से कितना है, <clears throat> 50 में 24 जोड़ने पे आ सकता है ये, और ये 50 में 24 घटाने पे भी आ सकता है, ये दोनों आ गए। अब यहाँ पे आप फंस गए, एक केस और मिल गया कि जहां पे देखिए ये 50 प्लस 24 हो सकता है, ये पचास मा-, सौ माइनस चौबीस, और दोनों में सेम ही चीज मिल गया। अब इसको सही करें या इसको, अगर इसमें दोनों के पहले वाला नंबर 7 है, स्क्वायर करेंगे तो दोनों आसपास में मिल रहे हैं। अब क्या करेंगे, अब एक चीज आपको यहाँ पे बचाएगा कौन, इन दोनों के बीच वाला नंबर वो है 75। तो 5 का स्क्वायर 25 और सात आठ छप्पन, तो छप्पन सौ पच्चीस तो 75 का स्क्वायर होता है। तो ये हमारा छप्पन सौ पच्चीस से छोटा है, मतलब ये वाला तो वैसे भी गलत, क्योंकि जब 75 का स्क्वायर ही छप्पन सौ पच्चीस है तो 76 तो उससे भी ज्यादा होगा, तो कौन सा वाला आंसर 74 हो जाएगा। तो कहीं कहीं ऐसा केस मिलेगा तो वहां पे भी आप निकल सकते हैं बहुत इजी तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और भी देख लेते हैं, और भी कहीं पॉसिबिलिटी है। जैसे ये वाला हमारे पास आ गया 56, ये 16 में आता है कि 16 के स्क्वायर में हमारे पास कितना मिलता है, 56 मिलता है लास्ट में। तो या तो 16 ज्यादा या तो 16 कम, वो किसी के आसपास हो सकता है, 50 के, 100 के, 150 के, 200 के, 250, 300, जो भी। वैसे ये छोटा नंबर है तो ये 100 और 50 के आस-, आसपास ही होगा।
तो अगर हम यहाँ पे अगर 16 जोड़े तो एक तो नंबर हमको ये दिख रहा है, अगर हम 16 100 में घटा के देख लें तो एक नंबर हमको ये भी दिख रहा है, दोनों दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं? देखिए 16 घटाएंगे 100 में तो ये भी एक बन सकता है और एक 100 जोड़ेंगे तो भी होगा। ये दोनों तो पहले से ही गलत हो गए, इसका कोई चांस ही नहीं है। तो अब इसमें से कौन सा वाला सही? तो इसमें तो बहुत दूर दूर नंबर है, छह का स्क्वायर छत्तीस के आसपास ये तिरालीस है तो बिल्कुल है आसपास, आठ का स्क्वायर चौसठ इससे ज्यादा हो जाएगा तो ये गलत हो गया और ये वाला सही हो जाएगा, आप करके देख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस, ये तो वैसे भी आपको याद होना चाहिए, और ये, ये छह सौ पच्चीस है, मतलब इसका मतलब क्या होगा, सौ से पच्चीस ज्यादा कर लिए छह सौ पच्चीस। ठीक है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं, और कोई है नहीं हमारे पास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या दिख रहा है, ये चार का स्क्वायर है, किसका स्क्वायर है, चार का स्क्वायर, सोलह किसका स्क्वायर, चार का स्क्वायर। तो चार या तो सौ में चार जोड़ दीजिए या तो सौ में चार घटा दीजिए, तो छियानवे तो कहीं दिख नहीं रहा, तो चार जोड़ देंगे तो ये वाला बन जाएगा, ये सब अच्छा ये भी है हमारे पास, तो दोनों मिल गया। अब देखिए क्या करेंगे, ये वाले तो गलत हो गए, ये दोनों मिल गया, छियानवे भी है और एक सौ चार भी है, तो क्या करना चाहिए, इसके पहले वाला देखिए दस का स्क्वायर सौ, यही सबसे पास में पड़ेगा, क्योंकि नौ का स्क्वायर तो क्या होगा इक्यासी और छोटा है, तो जो नजदीक भी हो और कम भी होना चाहिए। ठीक है, तो कौन सा वाला हो जाएगा हमारे पास, एक सौ चार हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास लास्ट में दिख रहा है उनचास, उनचास मतलब सात, सात या तो कम या तो ज्यादा, किससे, अब जो भी नंबर दिया ऑप्शन में उसी के आसपास देख लीजिए, तो 200 के आसपास देख लीजिए, 200 से कम ये है क्या, नहीं है, ये है क्या, नहीं है, क्या ये है, नहीं है, कौन है, ये है, तो यही होगा आंसर, और 100% होगा। आप जितने भी क्वेश्चन आए हैं ग्रुप डी हो या किसी भी एग्जाम में, हर जगह ट्राई करिएगा, 100% फॉलो होगा। अगर जहां दो ऑप्शन मैच करेगा, मैंने बताया कैसे आपको करना है, ठीक है, दो ऑप्शन में अगर फंसते हैं, जैसे ये वाला दिखा कि हमारा दो का स्क्वायर है, दो का स्क्वायर है यानी 200 से या तो दो कम या तो दो ज्यादा, तो ये वाला गलत हो गया, ये हमने बता दिया, और ये वाला गलत हो गया, या तो ये वाला होगा या तो ये वाला होगा। अब कैसे एलिमिनेट करना है, 19 का स्क्वायर 361 इसके पास में, 20 का स्क्वायर इससे ज्यादा हो गया 400, मतलब ये वाला भी गलत। अब बचा हमारे पास एक सौ अंठानवे, और एक सौ अंठानवे इसका आंसर होगा। इससे स्पीड में कोई तरीका से नहीं लगा सकते आप। तो अगर आपको ये समझ में आ रहा है तो बिल्कुल वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करेंगे कि मैं दूसरा वीडियो भी आपके लिए बनाऊं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हमारे पास, ये क्या है इक्यासी, तो कितना टाइम, नौ का स्क्वायर। अब हमको देखना है कि नौ कहाँ पे मिलने वाला है, तो नौ अगर हम पचास में नौ घटा लें एक सौ पचास में, तो यही एक हमको दिख रहा है, ये सब है नहीं कहीं पे भी। ठीक है, ये सब नहीं है, तो कौन सा आंसर होगा, बिना कहे आप बता सकते हैं एक सौ उनसठ होगा। और ये ग्रुप डी का ही क्वेश्चन है, आपके सामने सारे क्वेश्चन ग्रुप डी के ही दिख रहे हैं। ये वाला दो का स्क्वायर है ना, तो दो या तो ज्यादा या तो कम, तो ये तो दो एक सौ पचास से ना तो दो ज्यादा है ना तो ये ज्यादा है, ये हो सकता है और ये भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं क्योंकि दोनों में हमारे पास ज्यादा कम है। तो चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे जो इसके पास है, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस जो ज्यादा हो जाएगा, तो ये गलत हो गया, कौन सा होगा, एक सौ अड़तालीस होगा। ठीक है ना। और देखिए पच्चीस क्वेश्चन करने में कितना समय लगेगा, बहुत छोटा सा है। ये उनतीस दिख रहा हमारे पास, ठीक है, तो ये वाला हमारे पास क्या आ जाएगा, अगर हमारे पास उनतीस है तो हम अगर इसका स्क्वायर करते हैं, ठीक है, अगर हम तेईस का करते हैं <clears throat> तो अगर हम तेईस का स्क्वायर कर लेते हैं तो हमारे पास कितना मिलता है, पाँच सौ उनतीस, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम देखा जाए तो उनतीस घटाना होगा या तो जोड़ना होगा, वो किसी नंबर के आसपास हमको जहां तक दिख रहा है ये एक सौ पचास के आसपास वाले नंबर है, तो ना तो ये है, ना तो ये है, ना तो ये है, और बच गया ये वाला, और यही होगा, आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। बस आपको लास्ट के दो डिजिट को आपको ढूंढना पड़ेगा। जैसे ये तो जीरो चार दो का स्क्वायर है तो लीजिए ये आंसर हो गया। ये वाला इसलिए नहीं होगा क्योंकि नौ का स्क्वायर इक्यासी और यहाँ एक सौ चार है, दस का स्क्वायर सौ, ये नजदीक है तो ये वाला हो गया, ठीक है। ज्यादा नहीं होना चाहिए। चार का स्क्वायर सोलह, तो चार कम या तो चार ज्यादा, तो चार कम तो ना तो ये है ना तो ये है, ये दोनों बन सकते हैं। तो ये बीस का स्क्वायर और ये उन्नीस का स्क्वायर, दोनों में कौन सा वाला बेहतर लग रहा है, ये वाला लग रहा है, क्योंकि ये वाला तो छोटा हो जाएगा, तो ये दोबारा आपको मिल गया। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ये वाला हमारे पास क्या है, इकतालीस है, ये किसमें आता है, उनतीस के स्क्वायर में आता है आठ सौ इकतालीस। तो हमको उनतीस या तो ज्यादा या तो कम, तो ना तो ये है ना तो ये है ना तो ये है, और ये सिर्फ यही है। नहीं, अच्छा एक ऑप्शन और मिल सकता है हमारे पास, ये वाला भी है, डेढ़ सौ से उनतीस कम है क्या ये, नहीं ये भी नहीं है, चलिए कोई नहीं। तो हमारे पास सिर्फ ये वाला हो सकता था कि एक सौ इक्कीस हो जाए, क्योंकि ये वाला और ये वाला दोनों आसपास मिल सकते हैं। देखिए कैसे होगा, अगर यहाँ बारह का स्क्वायर करें तो एक सौ चौवालीस आएगा, और यहाँ भी बारह का स्क्वायर करें तो ये भी हमारे पास कितना आ जाएगा, एक सौ चौवालीस आ जाएगा। अब मामला यहाँ फंस गया कि अब क्या करें, ठीक है। तो अब इनके बीच का एक नंबर आपको ढूंढना पड़ेगा कि कौन सा वाला होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या हो गया कि एक सौ उनतालीस और एक सौ इकतीस तो एलिमिनेट हो गया, ये वाला एक सौ पचास से उनतीस कम है और ये वाला एक सौ, सौ से उनतीस ज्यादा है, क्योंकि ये दोनों पॉसिबल हो सकते हैं, क्योंकि इनका स्क्वायर में लास्ट में ये नंबर आ सकता है। अब इसमें आपको ढूंढना है कि कौन सा वाला आएगा, तो हम क्या करेंगे, इनके बीच का नंबर हम निकालेंगे और वो नंबर हमको दिखता है एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस का स्क्वायर सबको पता है कि ये होता है पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। अब ये एक सौ पच्चीस का स्क्वायर पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस से ये वाला ज्यादा होगा, तो इसकी वैल्यू छोटी आएगी कि नहीं आएगी, तो इसकी वैल्यू छोटी और इसकी वैल्यू इससे ज्यादा आएगी, <clears throat> तो ये वाला भी बहुत तरीके से एलिमिनेट नहीं कर, देखिए ये एक सौ पच्चीस है और ये वाली वैल्यू कुछ ज्यादा ही छोटी हो जाएगी, मतलब ये वाली गलत, ये वाला क्या होगा हमारा सही होगा। तो थोड़ा सा कोशिश, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा अगर कहीं ऑप्शन इस तरीके से मैच कर जाए तब के लिए। जैसे ये वाला हमारे पास क्या आ गया, चार का स्क्वायर, <clears throat> तो अब ये, ये वाला गलत वैसे भी दिख गया, ये गलत, अब ये दोनों में से कोई एक देखना है, तो ये वाला हमारा दो सौ चार हो जाएगा क्योंकि ये वाला नजदीक है। ये क्वेश्चन शायद रिपीट हो गया दोबारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से इक्कीस, <clears throat> ये किसका है, इक्कीस मतलब ग्यारह का, ग्यारह का स्क्वायर, ग्यारह का स्क्वायर, इसका मतलब ग्यारह या तो कम या तो ज्यादा। <clears throat> तो लीजिए इसको काट देते हैं, पहले इसको काट देते हैं, इसको काट देते हैं और ये वाला हो गया। इसमें कुछ मिक्स बचा ही नहीं हमारे पास। बाकी जिनको इस तरीके से सारा टॉपिक का ट्रिक चाहिए ना, तो उनके लिए <coughs> ये बैच चलता हमारा ग्रुप डी के लिए। 45 डेज का क्रैश कोर्स है। फ्यूचर टाइम्स ऐप पे आप जाके एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहाँ से आप इसको ले सकते हैं। और ये इसमें हम लोग दो तीन टॉपिक हमने कर भी लिया है। <clears throat> कुल 28 चैप्टर पूरे कराए जाएंगे, जितने भी क्वेश्चन ग्रुप डी में आए वो सारे क्वेश्चन होगा। फीस भी बहुत मिनिमम रखी गई है, तो बिल्कुल आप बैच पे जाके बैच ले सकते हैं, जो जिनको भी लगता हो कि थोड़ा भी वो कमजोर है मैथ्स में तो। <coughs> बाकी और क्वेश्चन देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन देखिएगा, <coughs> जैसे ये लास्ट में हमको दिख गया कि ये 36 है, मतलब या तो 6 कम या तो 6 ज्यादा, तो 216 हो ही नहीं सकता, 214 हो ही नहीं सकता, 204 नहीं हो सकता, हो गया ये। देखिए कितना छोटे तरीके से आप निकाल सकते हैं, क्योंकि या तो 200 से 6 कम होगा या तो ज़्यादा होगा। अब कम वाला है नहीं तो ज़्यादा वाला बचेगा, अब ज़्यादा वाले में 6 यही वाला ज़्यादा, तो यही आंसर होगा हमारे पास। बाकी इसके अलावा हमने जो ऐसे नंबर का जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होते हैं, इस तरीके का हमने ऑलरेडी ट्रिक आप लोगों को बता दिया है, वीडियो अपलोड है, आप लोग जो लोग अभी तक नहीं देखे हैं इसको देख लेंगे जाके, इस तरीके के क्वेश्चन को भी तरीके आपको सिखाए गए हैं, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, और नीचे कमेंट करके सभी लोग बताएंगे जो अभी तक भी देख रहे हैं वो किस टॉपिक पे अगला ट्रिक चाहिए आपको, geometry, mensuration, time and distance, जो भी चाहिए वो सभी लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो को शेयर करना नहीं भूलेंगे, लाइक नहीं कर, लाइक करना नहीं भूलेंगे, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक ये पहुंचाइए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आज के लिए इतना ही, सभी को धन्यवाद, थैंक यू।